अस्सलाम सामीन, मैं हूं आपका होस्ट मलिक मंसूर अहमद और आप देख रहे हैं mhtv frankfurt। आज हम सामीन टॉपिक नंबर 10 स्टेशनरी ट्रैफिक जो है उसका लेसन नंबर 2 जो है आखिरी लेसन वो आपके साथ शेयर करेंगे। पहला लेसन हम आ, कल शेयर कर चुके हैं, आज हम इसका दूसरा लेसन शेयर करेंगे। उसके बाद टॉपिक नंबर 10 जो है वो भी मुकम्मल हो जाएगा, फिर हम टॉपिक नंबर 11 जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अपने चैनल पे आने वाले तमाम नए लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को प्रेस कर दें, इससे आपको मेरी हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चले हम स्टार्ट करते हैं लेसन नंबर 2। जी सामीन, पहला सवाल हमारे सामने जो आया है उसमें पूछ रहा है where is parking prohibited, parking कहाँ पे मना है। इमीडिएटली बिहाइंड पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, पैदल चलने वाले रास्ते को क्रॉस करने के बाद जो आगे जगह होती है इसको हम कहते हैं इमीडिएटली बिहाइंड पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग। वहाँ पे पार्किंग भी कर सकते हैं, वहाँ पे स्टॉप भी कर सकते हैं। एट टैक्सी रैंक्स, टैक्सी वाली जगह जो होती है वहाँ पे ना आप स्टॉप कर सकते हैं ना आप वहाँ पार्किंग कर सकते हैं। On narrow road way, narrow road way होता है जो तंग रोड होते हैं। Opposite driveway entrance and exit, driveway entrance and exit क्या होता है, एक गली है जहाँ पे तीन चार घर हैं, वहां अगर आप रास्ता मतलब जहाँ पे अंदर जा रहा है उधर गाड़ी पार्क कर दें और वहां पे रास्ता बंद हो जाए, वहां पे पार्किंग आपको मना है। और नैरो रोड तंग रोडों पे भी आपको पार्किंग मना है। उसके बाद आता है what is the maximum length of time you are allowed to stop at bus stop provided you do not present an obstruction to buses. वो कहता है what is the maximum length of time, आप कितना ज्यादा से ज्यादा जो टाइम है you are allowed to stop, आपको इजाजत है आप स्टॉप कर सकते हैं एट बस स्टॉप, एक बस स्टॉप के ऊपर, प्रोवाइडेड यानी ये जो है वो आप श्योर करें you do not present an obstruction to buses. Obstruction का मतलब था रुकावट, यानी आप बसेस के लिए कोई रुकावट का बायस ना बने बने मतलब कौन सा मतलब कितना टाइम है जो आप वहां पे खड़े हो सकते हैं और ये कि बसेस के लिए आप रुकावट भी ना बने। तो भाई जहाँ पे पार्किंग अलाउ नहीं होती, मतलब दो तरह की चीज़ें जगह होती हैं, एक होती है जहाँ पे बिल्कुल क्रॉस जहाँ पे होता है वहाँ तो आप पार्किंग कर नहीं सकते, स्टॉप भी नहीं कर सकते, वेट भी नहीं कर सकते। कुछ जगह होती हैं जहाँ पे गोल सर्कल होता है रेड और एक सिर्फ दरमियान में रेड लाइन होती है, वहाँ पे आप वेट कर सकते हैं तीन मिनट तक। सेम लाइक बस स्टॉप और ट्राम स्टॉप का भी होता है, आप यहाँ पे मैक्सिमम तीन मिनट तक जो है ना आप यहाँ पे रुक सकते हैं, लेकिन अगर तीन मिनट से पहले बस आ जाए तो आपको वहाँ वो जगह छोड़नी पड़ेगी।
वो कहता है before which sign must you maintain a distance of at least ten metre. वो कहता है कौन सा ऐसा साइन है, which sign must you maintain, आपने कायम करना है distance of at least ten metre, कम से कम दस मीटर फासला पीछे आपने छोड़ के जो है ना आपने गाड़ी को जो है ना आपने पार्क करना है या रुकना है। If it would otherwise be concealed by your vehicle, concealed का मतलब है छुप जाना। वो कहता है अगर आप ऐसा नहीं करते, it would otherwise be concealed by your vehicle, फिर आपकी गाड़ी की वजह से वो इशारे छुप जाएंगे और पीछे वालों को नजर नहीं आएंगे। तो भाई जहाँ पे स्टॉप एंड गिव वे का साइन होता है वहां भी आपने आपने दस मीटर पीछे गाड़ी खड़ी करनी है। और जहाँ पे डायगोनल क्रॉस होता है, डायगोनल क्रॉस क्या होता है, स्टॉप एंड गिव वे वाला जो साइन होता है उसको आप उल्टा कर दें अगर, तो उसके अंदर क्रॉस का निशान जो होता है वो होता है डायगोनल क्रॉस, यानी उसका मतलब होता है अब आप आगे आपने राइट बिफोर लेफ्ट वाला रूल जो है वो अप्लाई करना है। तो नो स्टॉपिंग वाला साइन जो है वो होता ही नहीं। How must you safeguard your vehicle against theft, यानी आप अपनी गाड़ी को कैसे महफूज बना सकते हैं कि आपकी गाड़ी चोरी ना हो। सेफ गार्ड होता है कैसे आप महफूज बना सकते हैं, अगेंस्ट थेफ्ट होता है चोरी मतलब ना हो, चोरों से आप कैसे बचा सकते हैं। तो वो कहता है बाय रिमूविंग द इग्निशन की, अपनी चाबी को वहां से निकालें गाड़ी में से। Engage the steering wheel lock, जो ही आप चाबी निकालते हैं स्टीयरिंग को थोड़ा सा मूव करेंगे स्टीयरिंग लॉक हो जाएगा। एंड क्लोज द विंडो, और अपनी जो विंडो है उनको क्लोज करें। By locking the doors and boot, boot का मतलब होता है आपकी डिक्की और आपके जो दरवाजे हैं उनको लॉक करें। बाय एक्टिवेटिंग डिफरेंट लॉक, ये इसलिए ना आएगा भाई आपको डिफरेंट लॉक इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है, आप इतना भी कर लें तो तब भी आपकी गाड़ी सिक्योर रहेगी। For what purpose are you allowed to stop at parking meter which are out of order, यानी अगर parking meter out of order है, काम नहीं कर रहा, खराब है, तो फॉर what purpose आपको किन मकासद के लिए are you allowed to stop at parking meter, उस खराब पार्किंग मीटर वाली जगह पे आपको रुकना अलाउ है, कौन से ऐसे पर्पज और मकासद के लिए। तो भाई आप वहाँ लोडिंग अनलोडिंग कर सकते हैं। बोर्डिंग अलाइटिंग का मतलब होता है किसी बंदे को बिठा सकते हैं या उतार सकते हैं, लेकिन शॉपिंग ब्रीफली का मतलब होता है गाड़ी पार्क करके आप शॉपिंग के लिए चले जाएं तो वो आप वहां पे नहीं कर सकते। आगे आता है where are you allowed to park a trailer with a permissible total mass exceed two ton, आपको कहाँ पे अलाउ है पार्क करना एक ट्रेलर को जिसका टोटल वजन जो है वो दो टन से एक्सीड कर रहा है, ज्यादा है। इन बिल्डअप एरिया शहर के अंदर regularly on Sunday and public holiday, यानी एतवार वाले दिन और छुट्टी वाले दिन between ten P M to six M, यानी रात के दस से लेके सुबह छः बजे तक। तो देखें जी इंडस्ट्री एरिया में तो आप वैसे भी कर सकते हैं, इंडस्ट्री एरिया फैक्ट्री एरिया में वैसे भी ट्रकों का आना जाना होता है, वहाँ पे जगह बनी होती है।
नीचे कह रहा है in special area reserve for recreational purposes on sufficient wide road, wide road. देखें जी, स्पेशल एरिया इनके लिए रिजर्व नहीं होता, पूरे शहर में जहां पे भी इनके लिए जगह जो है वो ब-, बनाई गई होती है, डिजाइन की गई है, वहां ये पार्क कर सकते हैं। एरिया रिजर्व का मतलब तो होता है ना फिर बाइक को शहर से बाहर को एरिया रिजर्व किया गया, नहीं, बल्कि इसमें आएगा इन होली रेजिडेंशियल एरिया, यानी रेजिडेंशियल एरिया पूरे में आप जो है वो कहीं पे भी पार्क कर सकते हैं on special design parking spaces, जहां पे भी स्पेशल डिजाइन इनके लिए जो पार्किंग स्पेसेस बनाई गई हैं वहां पे जहां जहां होगी आप क-, वहीं कहीं पे भी आप ट्रेलर को पार्क कर सकते हैं। मतलब फर्ज करें इस रोड है जिधर आप रहते हैं, यहाँ पे अगर वो स्पेशल डिजाइन पार्किंग एरिया बना हुआ है ट्रेलर्स का, वहां कर लें। अगर किसी और सात किलोमीटर, दो किलोमीटर या पाँच किलोमीटर आगे बना है वहां पार्क कर लें। यानी इसके लिए आपके लिए स्पेशल को एरिया नहीं रिजर्व किया गया, बल्कि शहर के अंदर ही इनके लिए अलहदा पार्किंग की जगह बनी होती है। You want to park in front of Strasse and you cross in build up area, what is the minimum distance you must leave clear? आप, अ, आगे आपके आगे रेलवे क्रॉसिंग है तो उससे पीछे आपने पार्किंग करनी है, तो कितना कहता है मिनिमम डिस्टेंस आपने क्लियर यानी करना है, छोड़ना है, तब आप पार्किंग कर सकते हैं। तो हमेशा सामीन याद रखें, शहर के अंदर अगर रेलवे क्रॉसिंग आगे हो तो कम से कम पाँच मीटर छोड़ के पीछे आप पार्किंग कर सकते हैं, और अगर शहर से बाहर, अ, रेलवे क्रॉसिंग हो तो फिर आपने पचास मीटर छोड़ के पीछे जो है वो पार्किंग करनी है। Who is, uh, who has priority at this parking space? तो देखें जी, पैरेलल पार्किंग के तहत हमेशा अगली गाड़ी का राइट होता है। अब वो जो आगे वाइट गाड़ी है उसका यहाँ पे हक है कि वो यहाँ पे पार्किंग करेगी। आगे कह रहा है जी एट टेन फोर्टी, दस चालीस पे यू एंटर एन एरिया, आप एक एरिया में एंटर हुए हैं जहाँ पे पार्किंग अलाउ है दो घंटे के लिए। When using a parking disc, जब आप पार्किंग डिस्क इस्तेमाल कर, कर, करते हैं इस मकसद के लिए जहाँ पे टाइम लिखा होता है कि दो घंटे या तीन घंटे अलाउ है, वहां पर आपने पार्किंग डिस्क इस्तेमाल करनी होती है। तो वो कहता है what time must you set on the parking disc, आपने पार्किंग डिस्क पे कौन सा टाइम सेट करना है, यानी आपने दस चालीस तो नहीं लिखना। हमेशा याद रखें सामीन, या आप दस लिख सकते, लिख सकते हैं, या आप ग्यारह लिख सकते हैं, या आप साढ़े दस लिख सकते हैं। इसलिए दस चालीस पे एंटर हुए हैं तो फिर आपने ग्यारह लिखना है और आप एक बजे तक गाड़ी वहां पार्क कर सकते हैं। How do you secure a car with manual gear box against rolling away on a downhill slope? यानी आप एक मतलब ढलवान वाली जगह पे आप अपनी गाड़ी को जो है वो कैसे सिक्योर कर सकते हैं, यानी आपने हो सकता है वहां गाड़ी पार्क करनी है कि आपकी गाड़ी जो है वो रोलिंग अवे होता है, नीचे फिसल ना जाए, स्लिप ना हो जाए, नीचे ना चली जाए, तो आपकी गाड़ी जो है वो मैनुअल गियर है मतलब। तो उसके लिए सबसे पहले सामीन अगर ऑटोमेटिक गाड़ी हो या मैनुअल गियर हो, पार्किंग ब्रेक दोनों में होती है जिसको हम हैंड ब्रेक कहते हैं।
पहले में, दूसरे में कह रहा है put the gear lever in neutral position. देखें जी, न्यूट्रल पोजीशन में गियर को करना जो है वो तो किसी हाल में फ़ायदेमंद नहीं होता, तो इसलिए जब ऐसी सिचुएशन हो तो हैंड ब्रेक के साथ साथ आप या फर्स्ट गियर लगा दें गाड़ी को बंद करके, या रिवर्स गियर लगा दें, उससे मजीद गाड़ी आपकी जो है वो महफूज हो जाएगी। अब ये वाला जो आपको साइन नज़र आ रहा है ये होता है स्पेशल डिज़ाइन पार्किंग स्पेसेस होती हैं, दो टन से ऊपर जिनका वजन होता है ट्रेलर्स का या गाड़ियों का दो टू पॉइंट एट या तो उनके लिए होता है। तो वो कहता है how are vehicle with a permissible total mass up to two point eight ton allowed to be park here. वो कहता है कौन सी ऐसी व्हीकल्स हैं जिनका जो वजन है टोटल मैस वो टू पॉइंट एट टन है allowed to be park here, उनको यहाँ अलाउ है पार्किंग करना। तो भाई एक तो कार जो होती हैं, कार जो होती हैं, अब कार में भी तो बड़ी गाड़ियां भी होती हैं ना, जीपें वगैरह होती हैं, तो जिनका वजन 2.8 टन है वो यहाँ पे पार्क करेंगी। और कैरावान ट्रेलर क्या होता है, जो वोन वैगन होती हैं वो भी यहाँ पे पार्क करेंगी। लेकिन स्मॉल कार जो होती हैं उनका इतना वजन नहीं होता, इसलिए उनको यहाँ पार्क करना अलाउ नहीं है। You want to park in a car park where there is parking ticket machine, what must you remember. वो कहता है आप एक जगह पे गाड़ी पार्क करना चाहते हैं कार पार्क में जहाँ पे पार्किंग टिकट मशीन है, तो आपको क्या याद रखना चाहिए। तो वो कहता है place a valid parking ticket in your vehicle so it is easily to read from outside. वो कहता है एक जो आपने टिकट वहां से निकाली है उसको अपनी गाड़ी में ऐसी जगह पे रखें कि आसानी से आउटसाइड से उसको जो है रीड किया जा सके, पढ़ा जा सके, जो भी चेक करने आए। वो नीचे कह रहा है parking ticket is never needed when using parking disc. देखें जी, जहाँ पार्किंग टिकट मशीन है तो वहां पे पार्किंग डिस्क का तो कंसेप्ट ही नहीं बनता। पार्किंग डिस्क वहां इस्तेमाल होती है जहाँ पे आपको शील्ड नजर आएगी कि भाई यहाँ पार्किंग डिस्क इस्तेमाल करें, एक घंटा पार्किंग कर सकते हैं या दो घंटा कर सकते हैं। नीचे वाला ऑप्शन आता है do not exceed the parking time indicated on the parking ticket. वो कहता है कभी भी जो टाइम पार्किंग टिकट मशीन से जो टिकट निकली है उसके ऊपर लिखा हुआ है कि इतने घंटे आप पार्किंग कर सकते हैं, उस टाइम को कभी भी एक्सीड ना करें। Up to what distance before and behind cross road and junction is parking prohibited. तो देखें जी, क्रॉस रोड एंड जंक्शन के पीछे पांच मीटर के अंदर आपको पार्किंग करना जो है वो मना है। पांच मीटर छोड़ के पीछे आप जो है पार्किंग कर सकते हैं या स्टॉप कर सकते हैं। What should you call the attention of your passenger to before exiting? Uh, वो कहता है कि आप अपने पैसेंजर को जो आपकी गाड़ी से बाहर निकल रहे हैं तो उनको निकलने से पहले आप किस तरफ उनकी टेंशन उनको मतलब तवज्जो दिलाएंगे। तो वो कहता है that they should heed the traffic following on the left side. अगर वो लेफ्ट साइड पे उतरें तो वो जो पीछे ट्रैफिक आ रही है उसको देखें, उसको यानी कि उसको राइट दें। मतलब ये होता है ना, अगर आप लेफ्ट उतरते हैं डेफिनेटली रोड के लेफ्ट साइड पे ट्रैफिक लाइन होती हैं और वो रोड पे गाड़ियां भी आ रही होती हैं, इसलिए उनको तवज्जो दिलानी होती है कि इस तरफ ट्रैफिक है तो आपने उनकी तरफ ही ध्यान देना है, उनके लिए आपने रुकना है, उनको राइट देना है। नीचे कह रहा है cyclist are required to wait on cycle path. देखें जी, साइकिल पाथ अगर राइट साइड पे होता है, जो राइट साइड पे उतरेगा तो साइकिल वाले नहीं रुकना, बल्कि वो जो निकल रहा है गाड़ी से उसने साइकिल वाले के लिए रुकना है, यानी दरवाजा नहीं खोलना। इसलिए आएगा they should heed the pedestrian walking on the right side. अगर कोई बंदा रोड के यानी गाड़ी से राइट साइड पे उतरता है, यानी रोड के एज पे आपने गाड़ी खड़ी की है, लेफ्ट वाले ने तो देखना है पीछे गाड़ी ना आ रही हो लेफ्ट साइड पे, राइट वाला जो है उसने देखना है इस साइड पे फुटपाथ है, साइकिल पाथ है, तो वहां पे कोई बंदा ना हो, तो आपने जो उतरने वाले हैं उनको ये तवज्जो दिलानी है जिसने राइट उतरना है राइट साइड पे पेडिस्ट्रियन हो सकते हैं, साइकिल वाले हो सकते हैं, लेफ्ट साइड पे जो है वो ट्रैफिक हो सकती है। Both car want to park here, which car take precedence, किसका यहाँ पे हक है? तो डेफिनेटली पैरेलल पार्किंग के तहत रेड कार का हक बनता है, क्योंकि आपने आगे गाड़ी लेके रिवर्स करनी होती है। What is the minimum distance a vehicle must leave clear in front of traffic light, के गाड़ी ने कितना मिनिमम डिस्टेंस जो है वो लीव करना होता है, छोड़ना होता है in front of traffic light, जहां पे ट्रैफिक के इशारे हों। If the traffic light would be concealed by the vehicle, अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपकी वजह से वो इशारे जो हैं वो छुप जाएंगे। तो भाई जैसे हमने traffic sign stop and give way और सिर्फ स्टॉप वाला जो साइन है या डायगोनल क्रॉस जो है उस वाले साइन से हमने पढ़ा है कि 10 मीटर छोड़ के पीछे हम पार्किंग कर सकते हैं। तो सेम लाइक ट्रैफिक लाइट का भी यही हिसाब है। ट्रैफिक लाइट्स जहाँ पे लाइट्स होती हैं वहाँ पे अगर आपने गाड़ी पार करनी है, रोकनी है, तो आपने 10 मीटर छोड़ के पीछे गाड़ी पार करनी है। Up to what distance is it not allowed to park before or behind a bus or tram stop sign? Bus stop और ट्राम स्टॉप जहाँ पे होता है आपने 15 मीटर छोड़ के पीछे आपने पार्किंग करनी होती है या आपने स्टॉप करना होता है, यानी आपने 15 मीटर के हदूद के अंदर नहीं करनी, क्योंकि बस की एक तो लेंथ लंबी होती है, ट्राम भी लंबी होती है, इसलिए उनके लिए आपको ज़्यादा जगह छोड़नी पड़ती है। उनके स्टॉप से आपने 15 मीटर पीछे, 15 मीटर छोड़ के पीछे आपने पार्किंग करनी है।
What is important when children are getting in and out of car? क्या ज़रूरी है जब बच्चे गाड़ी में बैठे या गाड़ी से उतरें? तो वो कहता है let the children in or out, बच्चों को गाड़ी में बिठाएं या उतारें, इफ पॉसिबल अगर मुमकिन हो, on the pavement side. Pavement side क्या होता है? जो हार्ड शोल्डर होता है, जो पार्किंग वाली लाइन होती है, जो आपका, अ, जो राइट साइड पे जगह होती है जहाँ पर डिस्टेंस चलते हैं, उस साइड पे उतारें। Let the children in or out on the roadway side only under supervision. वो कहता है अगर आपने बच्चों को लेफ्ट साइड पे उतारना है, मजबूरी है बैठाना या उतारना है, तो फिर उनको अपनी अंडर सुपरविजन यानी अपनी निगरानी में उतारें या बैठाएं। Children are not allowed to get in or out of a car on public road. तो देखें जी, ये तो बिल्कुल अजीब सा ऑप्शन है कि बच्चे पब्लिक रोड पे कहीं पे भी आप उनको गाड़ी में बैठा नहीं सकते या उतार नहीं सकते। तो भाई मोस्टली तो हर रोड ही पब्लिक रोड है, तो इसलिए ये कहना कि हम नहीं ऐसा कर सकते ये गलत है। बच्चों को हमेशा अपनी निगरानी में उतारें या बैठाएं, वरना कोशिश यही करें कि राइट साइड पे बच्चों को उतारें। What must you do when leaving your car? जब आप अपनी कार को लीव करते हैं, छोड़ते हैं, तो आपको क्या करना चाहिए? तो वो कहता है secure the vehicle against unauthorised use. Unauthorised use होता है वो बंदा जो आपकी गाड़ी को इस्तेमाल नहीं कर सकता, जो चोर है या जो भी है, उनसे अपनी गाड़ी को सिक्योर करें, महफूज करें। Secure the vehicle against rolling away. Rolling away होता है गाड़ी का, गाड़ी चल ना पड़े, फिसलने ना लग जाए, उससे भी अपनी गाड़ी को सिक्योर करें। उसके लिए आपने हैंड ब्रेक अपनी गाड़ी की लगानी है, पार्किंग ब्रेक जिसे कहते हैं। तो ऊपर जो ऑप्शन पहला हमने टिक किया है तो वो हमने अनऑथराइज लोगों से इस, इस तरह सिक्योर करना है कि हम अपनी गाड़ी की चाबी निकालेंगे, दरवाजे बंद करेंगे। नीचे कह रहा है before opening the door look out for traffic behind. तो डेफिनेटली जब भी आप गाड़ी से निकलते हैं तो आपने हमेशा दरवाज़ा खोलते हुए पीछे ट्रैफिक को देखना होता है। What is the minimum distance you must leave clear when parking outside a build-up area before a Straße and you cross? तो देखें जी, शहर के अंदर हमने पढ़ा था जहाँ पे स्ट्रासे एंड यू क्रॉस होता है, रेलवे क्रॉसिंग होती है, तो उससे हमने पाँच मीटर छोड़ के पीछे हम पार्किंग कर सकते हैं। लेकिन शहर के बाहर मैंने आपको बताया है कि हमने पचास मीटर छोड़ के पीछे हम जो है वो पार्किंग कर सकते हैं। Where must you use a parking disc for parking? आप पार्किंग डिस्क कहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं? तो जहाँ पे पार्किंग मीटर डिफेक्ट हो, ख़राब हो, वहाँ पे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। नीचे कह रहा है in a no waiting area, तो नो वेटिंग एरिया जो है वहाँ पे तो हम देखें जी वैसे भी नहीं कर सकते, यानी कि नो वेटिंग एरिया है तो वहाँ पे हम जब वेट ही नहीं कर सकते, रुक ही नहीं सकते, तो पार्किंग डिस्क कैसे इस्तेमाल करेंगे। नीचे कह रहा है where stipulated by traffic sign. Stipulated by traffic sign होता है जहाँ पे बाकायदा ट्रैफिक साइन लगा हुआ है कि यहाँ पे आप पार्किंग डिस्क इस्तेमाल कर सकते हैं, तो हम वहाँ पे भी इस्तेमाल करेंगे जहाँ लिखा होता है एक घंटा पार्किंग या दो घंटा parking.
Up to which permissible total mass may motor vehicle be parked on special designated footpath. Special designated footpath जो होते हैं शहर के अंदर, वहां पे कितनी वो कह रहा है परमाइजिबल टोटल मैस वजन वाली गाड़ी जो है वो पार्क हो सकती है। तो वो हमने पढ़ा हुआ है 2.8 टन वाली जो गाड़ियां होती हैं वो स्पेशल डिजाइन किए गए फुटपाथों के ऊपर पार्क की जाती हैं। How do you secure a car with automatic transmission against rolling away on a downhill slope? हमने मैनुअल का पढ़ा था कि हम एक स्लोप के ऊपर अगर गाड़ी को कैसे महफूज कर सकते हैं कि वो रोलिंग अवे ना करे, नीचे फिसलने लग जाए। तो वहाँ हमने क्या किया था कि पार्किंग ब्रेक लगाएंगे, जिसे हम हैंड ब्रेक लगाते हैं, और गाड़ी बंद करके फर्स्ट गियर लगा देंगे या रिवर्स लगाएंगे। तो ऑटोमेटिक गाड़ी में भी हम अप्लाई पार्किंग ब्रेक करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन होता है ऑटोमेटिक गाड़ी में पी पोजीशन का, तो उसको हम जो है वो सिलेक्ट कर देंगे। न्यूट्रल पोजीशन हम यहाँ पे भी नहीं करेंगे। आगे आता है your car is standing on the edge of the roadway, आपकी गाड़ी रुकी हुई है रोड के एज पे, किनारे पे। What should you do when getting into the car, जब आप गाड़ी में बैठ के गाड़ी चलाना शुरू करेंगे, रोड पे जाने जाने लगेंगे, यानी रोड में शामिल होने लगेंगे, पार्किंग वाली लाइन पे या रोड के किनारे से निकलने लगे हैं, तो आप क्या करेंगे? तो वो कहता है let passenger get into the car if possible from the pavement. वो कहता है अगर आपने मुसाफिरों को गाड़ी में बिठाना है तो कोशिश करें उनको राइट साइड पेवमेंट वाली साइड जहाँ पे फुटपाथ होता है वहां से उनको बिठाएं। The door on the right hand side can always be open without danger. ये बिल्कुल गलत है कि राइट साइड पे क्योंकि फुटपाथ होता है तो वहां वाला दरवाजा आप बगैर खौफ व खतरे खोल सकते हैं, ये बिल्कुल गलत है। Open the door on the roadway side only when traffic permit. देखें जी, ट्रैफिक परमिट का मतलब ये होता है कि भाई वो दरवाजा जहाँ राइट अपना जो रोड साइड वाला दरवाजा है, जो लेफ्ट साइड वाला है, वो आप तब खोलेंगे जब ट्रैफिक आपको परमिट करेगी, यानी ट्रैफिक नहीं आ रही होगी तभी फिर इसका मतलब है ट्रैफिक इजाजत दे रही है। इसका ये मतलब नहीं होता कि ट्रैफिक वाला रुकेगा आपको इजाजत देगा, इसका मतलब ये है कि ट्रैफिक ना आ रही हो जब पीछे से, तब आप वो वाला दरवाजा खोलेंगे। आखिरी सवाल सामने आता है, the time on a parking meter has not yet run out. एक पार्किंग मीटर के ऊपर जो टाइम है वो रन नहीं कर रहा, what do you do, आप क्या करेंगे? तो वो कहता है you may only use the time left on the meter when using a parking disc. देखें आपने टिकट निकाली है, दो घंटे पार्किंग कर सकते हैं, दो घंटे बाद आए हैं तो अभी भी टाइम पहले वाला ही है, तो भाई वो वाला टाइम जो भी मजीद रहता है तो वो आप उसको पार्किंग डिस्क से नहीं इस्तेमाल कर सकते, आप वैसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आएगा use the time left on the meter without inserting more money, बगैर और पैसे खर्च किए आप वो जो पीछे टाइम अभी बचता है, अभी मीटर चल नहीं रहा, तो आप मजीद वो इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये आपका फॉल्ट नहीं है।
नीचे आता है not use the time left on the meter, तो ये बिल्कुल गलत है। वो कह रहा है कि आप मीटर का जो टाइम है जो पीछे है अभी नहीं चल रहा तो आप वो इस्तेमाल नहीं कर सकते, हम इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये हमारा मसला नहीं है। तो ले सामीन, आज का लेसन जो है वो इख्तिताम पजीर हुआ। दस टॉपिक जो है हमारे वो अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गए हैं। कल से इंशाल्लाह ग्यारहवां टॉपिक जो है उसका फर्स्ट लेसन हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने प्यारों के साथ शेयर करें। इसी के साथ अपने होस्ट मलिक मंसूर अहमद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।